Hello everyone and welcome back to the channel. मैंने कई बार लोगों को कहते हुए सुना है कि IIT-JEE मेरे बस का नहीं है, IIT-JEE के क्वेश्चंस रियली टफ होते हैं। मैं इसी डर को दूर करने के लिए ये सीरीज़ आपके लिए लेके आया हूँ, जिसके अंदर मैं IIT-JEE के प्रीवियस ईयर्स के कुछ अच्छे और चुनिंदा क्वेश्चंस को डेली बेसिस पे डिस्कस करता हूँ, ताकि आपके अंदर से ये डर निकल जाए। तो उसी सीरीज़ में आज मैं आपके सामने IIT-JEE 2008 का पेपर वन का क्वेश्चन लेके आया हूँ, जो कि कुछ इस तरह से है कि among the following the paramagnetic compound is. तो क्या पूछ रहे हैं वो कि जितने भी आपको मॉलिक्यूल्स दिए हुए हैं या आयन या कोई भी स्पीसीज दिया हुआ है, इनमें से कौन सा पैरामैग्नेटिक कंपाउंड है। तो पैरामैग्नेटिक क्या होता है भाई? तो पैरामैग्नेटिक ऐसे किसी भी स्पीसीज को बोलते हैं जो अट्रैक्ट हो मैग्नेटिक फील्ड में। तो जो भी मैग्नेटिक फील्ड में अट्रैक्ट हो ऐसे स्पीसीज को हम पैरामैग्नेटिक बोलते हैं। ये तो हुआ एक्सपेरिमेंटल तरीका। क्या कोई थ्योरेटिकल तरीका है जिससे सिर्फ मॉलिक्यूल का फॉर्मूला जान करके ही हम ये बता पाएँ कि ये पैरामैग्नेटिक है या डायामैग्नेटिक है? तो जी हाँ, बिल्कुल वो भी तरीका है। उसके लिए आपको क्या चेक करना पड़ता है, मॉलिक्यूल के स्ट्रक्चर में जाने के बाद आपको ये चेक करना है कि क्या मॉलिक्यूल के पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है क्या। तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन अगर प्रेजेंट है तो ऐसा कोई भी स्पीसीज पैरामैग्नेटिक स्पीसीज होगा। और ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हम सभी को आता है देखने। जैसे अगर आपको कोई बोले कि बताइए सोडियम एटम में कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो आप बोलेंगे हाँ बिल्कुल चेक कर लेते हैं। कैसे? तो इलेक्ट्रॉन जानने के लिए उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे, one S two, two S two, two P six, three S one. आप देख सकते हैं कि हर एक जगह कंप्लीट पेयरिंग है, सिर्फ थ्री एस में ही अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। इससे ये दिख रहा है कि इसके पास वन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो सोडियम एक पैरामैग्नेटिक स्पीसीज होगा। अच्छा, उसी तरीके से अगर मैं ये पूछूं कि क्या Na plus paramagnetic होगा क्या, तो वो भी देख लेते हैं। ये सिंपल आयन है, one S two, two S two and two P six. अब तो एक इलेक्ट्रॉन निकल चुका है, तो क्या अब कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है क्या यहाँ पे? तो अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखें तो आपको पता चलेगा कि सब जगह पे पेयरिंग हो चुकी है और अंदर भी पेयरिंग है। इसका मतलब कि Na तो पैरा था, बट Na plus एक डायामैग्नेटिक स्पीसीज है। मैं एटम की बात कर रहा हूँ और मैं यहाँ पे आयन की बात कर रहा हूँ।
उसी तरीके से क्या आप के प्लस नहीं देख सकते हैं? आप बिल्कुल देखिए, आप चेक करेंगे लास्ट में ये थ्री पी सिक्स आएगा। तो एक बार पी सिक्स आ गया, इसका मतलब ये भी क्या है, डायामैग्नेटिक स्पीसीज। अच्छा, ये तो रही बात किसकी, अगर हमारे पास एटम और एटम से रिलेटेड आयन है तब क्या करेंगे। अगर हमारे पास डाई एटॉमिक आयन आ गए तो, या कोई डाई एटॉमिक स्पीसीज आ गया तो, तो आपको मालूम होगा डाई एटॉमिक स्पीसीज के बारे में जो क्लियर एक्सप्लेनेशन देता है वो है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थियरी। तो अगर मुझे O2 के बारे में पता करना है ये पैरामैग्नेटिक है या नहीं, तो मुझे उसका मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल कॉन्फ़िगरेशन करना पड़ेगा। तो कैसे करते हैं, उसके लिए पहले आप एनर्जी ऑर्डर जान लीजिए। तो energy order sigma one S two, sigma star one S two, sigma two S two, sigma star two S two, उसके बाद सिग्मा टू पी जेड, फिर उसके बाद pi two P X is equal to pi two P Y. ये इंपॉर्टेंट है, इक्वल टू का मतलब ये दोनों ही ऑर्बिटल का एनर्जी इक्वल है, डीजनरेट ऑर्बिटल है। अभी इलेक्ट्रॉन भरते समय मैं आपको दिखाता हूँ। उसके बाद आएगा pi two P X pi star anti bonding, pi star two P Y, इसकी एनर्जी इससे भी ज़्यादा है। ये एनर्जी के इंक्रीजिंग ऑर्डर में मैंने लिखा हुआ है। और इससे भी ज़्यादा एनर्जी किसकी होगी, sigma two P Z, sigma star anti bonding molecular. अच्छा, टोटल O2 में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? तो O2 में हमारे पास टोटल एट प्लस एट यानी सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन है। चेक कर लेते हैं एक बार, क्या ये पैरामैग्नेटिक है? Let's fill it. तो आप देखो टू फोर सिक्स एट, यहाँ पे मैंने टेन कर दिया, यहाँ eleven twelve thirteen and fourteen, अभी भी दो और बचे हुए हैं, यानी फिफ्टीन एंड सिक्सटीन। ध्यान दीजिए मैं एक एक करके भर रहा हूँ, क्योंकि जब भी इक्वल एनर्जी के ऑर्बिटल्स होते हैं तो आप पेयरिंग करना अलाउड नहीं है हुंड्स रूल के हिसाब से। तो हमें वन बाई वन भरना है, एक पहले इसमें एक। तो क्या आपको इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दिख रहा है? जी हाँ बिल्कुल, हमारा टोटल सिक्सटीन मैंने इलेक्ट्रॉन ख़त्म कर दिया और यहाँ पे दिख रहा है। तो यहाँ पे कितने अनपेयर्ड हैं? टू अनपेयर्ड हैं। तो इससे क्या समझ आता है कि O2 para है with how many unpaired electron? Two unpaired electron. अच्छा, तो क्या O2 minus ये इसके बारे में चेक कर लेते हैं और एक बार एक और आयन बना के O2 minus two. तो आप देखिए O2 minus का मतलब क्या हुआ, इसका मतलब एक इलेक्ट्रॉन मैंने O2 के साथ ऐड कर दिया। तो एक इलेक्ट्रॉन अगर आप इस पे ऐड करेंगे और O2 minus बन जाएगा तो सारा चीज़ यही रहने वाला है, एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन यहाँ ऐड हो जाएगा। कहाँ पे? यहाँ।
तो जैसे ही वो एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आपका यहाँ ऐड होता है तो क्या मिलने वाला है ये? अभी भी O two minus के पास भी वन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है और ये अभी भी क्या है, पैरा। अच्छा, अब O two minus two इसका क्या, तो O two minus two एक और इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो गया। अगर O two minus two में और एक इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो गया तो इसका मतलब इसी जगह पे हम और एक इलेक्ट्रॉन भर देंगे। अब क्या कोई इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है क्या? बिल्कुल नहीं, ज़ीरो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। और अगर ज़ीरो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो इसका मतलब ये क्या हो गया, डाया। अब आइए धीरे धीरे हम ऑप्शन चेक करते हैं। तो क्या था ये, पहले में आपको दिया हुआ है Na2O2। अच्छा, Na2O2 को क्या हम ऐसा लिख सकते हैं कि Na2O2 एक आयनिक कंपाउंड है, इसके अंदर दो सोडियम आयन और एक O two minus two है। तो क्या Na plus para था? जी नहीं, ये तो डाया था, अभी हमने देखा था। क्या O two minus two para था? बिल्कुल नहीं, ये भी डाया था। ठीक उसी तरीके से अगर हम KO2 check करें तो आपको दिखेगा K plus and O two minus one, ये, ये पैरा था। अगर आप ऊपर जाके चेक करें तो ये पैरा था क्योंकि इसके पास वन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन था और ये डाया था। तो किसी स्पीसीज में अगर कोई भी उसका कॉन्स्टिट्यूएंट एटम या आयन अगर वो पैरा हो गया तो पूरा का पूरा मॉलिक्यूल कैसा होगा, पैरामैग्नेटिक। तो ये एक पैरामैग्नेटिक स्पीसीज है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, KO2। इसका करेक्ट आंसर KO2। अच्छा, आप कई बार कुछ और भी क्वेश्चंस आते हैं कि अगर एटम और डाई एटॉमिक ना हो तब कैसे चेक करेंगे। जैसा कि आप इसी में देख सकते हैं, आपको कुछ एग्जाम्पल्स मिलेंगे। जैसे एक दिया हुआ है N2O के बारे में और एक दिया हुआ है O3 के बारे में। इनको कैसे चेक करेंगे, तो बिल्कुल उनको भी देख लेते हैं। तो अगर आपके पास वो मॉलिक्यूल है तो आपको क्या करना है, उसका स्ट्रक्चर बनाना है। N2O का स्ट्रक्चर क्या होता है, तो N triple bond N, यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग है, दो इलेक्ट्रॉन है तो पेयर्ड है ये, यहाँ पे भी दो इलेक्ट्रॉन हैं, दोनों पेयर्ड हैं। यहाँ पे ऑक्सीजन और ऑक्सीजन को ये इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है। तो आप देखिए ध्यान से, हर एक जगह पे इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग है, तो इसका मतलब ये स्पीसीज क्या होगा, डायामैग्नेटिक। ठीक उसी तरीके से O3 अगर आप चेक करें तो आपको O3 में भी मिलेगा कि यहाँ पे भी सारे जगह पे इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग है। अगर इलेक्ट्रॉन पेयर्ड हैं तो ये भी एक डायामैग्नेटिक स्पीसीज है। तो क्या मॉलिक्यूल में कोई भी पैरामैग्नेटिक नहीं हो सकता है? ऐसा नहीं है। एक मैं एग्जांपल आपको दिखाता हूँ, NO2। इसको देखिए, आप इसका स्ट्रक्चर बनाएंगे तो N double bond O, यहाँ सारे इलेक्ट्रॉन पेयर्ड हैं, नाइट्रोजन के पास वैलेंस शेल में फाइव इलेक्ट्रॉन होता है, तो ये अगर इसको डोनेट करेगा डेटिव बॉन्ड के थ्रू, तो आप ये देख सकते हैं कि नाइट्रोजन के पास एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बच गया। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन बच गया तो ये पैरामैग्नेटिक है। तो आपने सीख लिया कि अगर एटम है तो कैसे देखना है, आयन है तो कैसे देखना है, डाई एटॉमिक स्पीसीज है तो कैसे देखना है, डाई एटॉमिक आयन है तो कैसे देखना है, और अगर मॉलिक्यूल है तो कैसे देखना है। और एक चीज़ इसमें बच बच जाता है और वो लास्ट चीज़ है, अगर उतना आप सीख गए हैं तो आपको कोई भी क्वेश्चन पैरामैग्नेटिक का आप कर लेंगे फ्यूचर में, वो है क्या होगा अगर कोई कंपाउंड कॉम्प्लेक्स हो जाए, K four F E C N six, ऐसा कोई कॉम्प्लेक्स कंपाउंड कैसे देखना है, तो इसके बारे में हम आज नहीं किसी और वीडियो में हम बात करेंगे। ये कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री के अंदर आएगा कि इनको हम कैसे चेक कर सकते हैं। तो इसको छोड़ करके आज आप सारे चीज़ों के बारे में बता सकते हो। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या है? Correct answer K O two.